कहानी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि एक कपल होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। एक दिन लड़का जो होता है वो मार्केट जाता है कुछ सामान लाने के लिए। वहाँ के जो लोकल गुंडे होते हैं वो उस आदमी के पीछे पड़ जाते हैं और फिर वहाँ पे उनकी लड़ाई हो जाती है। वहाँ पे जो लोकल गुंडे थे वो कपल के घर पे आ जाते हैं और वहाँ पे जाके ये लड़के को काफ़ी ज़्यादा मारने लगते हैं। जो लड़की होती है ये चीज़ देख के काफ़ी हैरान हो जाती है और जो गुंडे लोग थे वह लड़की को भी बहुत परेशान करते हैं। वह जो लड़की होती है दोस्तों वो प्रेग्नेंट होती है, लेकिन फिर भी वहाँ के लोकल गुंडे लोग काफ़ी उसको तंग करते हैं। जो ये कपल्स थे ये काफ़ी ज़्यादा वहाँ से परेशान हो गए थे, वो वहाँ रह नहीं सकते थे। उनका और कोई भी नहीं था। उनकी एक आंटी थी जो हाल फ़िलहाल में ही उनका डेथ हुआ था। वो कपल दोनों अपनी आंटी के घर पे रहने चले जाते हैं। वह घर अब खाली था, वहाँ पे कोई नहीं रहता है। वहाँ के पास की एक पड़ोसन आके बताती है उस कपल्स को, जो तुम्हारी आंटी थी वो बहुत ही अच्छी थी। और वह पड़ोसन बताती है कि वहाँ पे कुछ अजीब से एलियन तरह के क्रिएचर रहते हैं, जिसको उनकी आंटी रोज खाना देती थी। और जो पड़ोसन थी वो कपल को रास्ता दिखा देती है कि कहाँ पे रोज खाना रखना है। कपल इस चीज़ को सीरियस नहीं लेते हैं, एलियन उलियन ये सब चीज़ पे विश्वास नहीं करते हैं। और उस पड़ोसन को मन रखने के लिए बोल देते हैं कि हाँ हाँ वो रखेंगे खाना। वहाँ पे उनके घर का हालत पूरा खराब हो चुका था। घर को मरम्मत करने की बहुत ही ज़रूरत थी। फिर हमें दिखाया जाता है जो कपल्स होते हैं वह एक बार में जाते हैं। उस बार में सभी लोग काफ़ी अच्छे से पेश आते हैं उन कपल से। वहाँ पे एक बूढ़ा आदमी होता है जो बहुत नशे में होता है। वह जो बूढ़ा आदमी था वो कपल को डराने लगता है कि तुम्हारे घर में कुछ अजीब से क्रिएचर है। फिर हमें दिखाया जाता है वो जो बूढ़ा आदमी होता है वो नशे के हालत में जा रहा होता है। इतने में उस बूढ़े से आदमी पे कुछ अजीब सा क्रिएचर हमला कर देता है। फिर हमें दिखाया जाता है जो कपल्स होते हैं वो अपने घर को ठीक ठाक कराने के लिए एक टीम बुलाए थे। वह जो टीम थी वो घर का मरम्मत कर रही थी। वहाँ पे वो नशे वाला आदमी तो गायब हो चुका था, सभी लोग वहाँ पे उसको ढूंढ रहे होते हैं। इतने में कपल जो होती है वो फिर अपने पड़ोसन से मिलती है और वह पड़ोसन पूछती है कि क्या तुमने खाना रखा था उस क्रिएचर के लिए? तो कपल नहीं बोलते हैं कि उसने अभी तक तो नहीं रखा। फिर वो पड़ोसन काफ़ी समझाती है कि प्लीज़ खाना रखा करो। अब खाना नहीं रखने की वजह से शहर के लोग गायब हो रहे थे, इसलिए जो लड़की होती है वो वहाँ पे खाना रखाती है। फिर वह जो लड़की थी बस थोड़ा सा बगल में देखती है, इतने में वहाँ जो खाना रखा था वो गायब हो जाता है। लड़की यहाँ पे समझ जाती है कुछ तो यहाँ पे बहुत भयानक रहता है। अब यहाँ पे इनके घर के मरम्मत का काम चल रहा होता है। जो लड़की होती है दूसरे दिन उस गेट के अंदर चली जाती है। पता लगाना चाहती थी कि अंदर आखिर क्या चीज़ है जो खाना खा रहा है। लड़की देखती है कि अंदर बहुत भयानक कोई जंगल है, कोई अजीब सा गुफा तरह का चीज़ बना हुआ है जिसमें लाइट जल रही है। वह लड़की ये चीज़ देख के काफ़ी दंग रह जाती है। वह लड़की जो थी वह प्रेग्नेंट थी, वह नहीं चाहती थी कि उसके बच्चे को कोई खतरा हो। इस वजह से वह लड़की वहाँ से भागने लगती है। जब वह रास्ते में जा रही होती है तो देखती है कि एक जो आदमी होता है जो काम करने वाला था उसके घर पे, वो आदमी उसके गेट के अंदर आके बैठा हुआ है और वह जो आदमी था उस लड़की के साथ ज़बरदस्ती करने का कोशिश करता है। इतने में कुछ अजीब से एलियन तरह के क्रिएचर आते हैं और उस आदमी को वहाँ पे घसीट के ले जाते हैं। लड़की यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और वो अपने घर में वापस आ जाती है। फिर एक दिन लड़की के घर में अजीब सा एलियन तरह का क्रिएचर आता है और वहाँ पे एक झोला रख के चला जाता है। लड़की जो होती है इस बार वो वीडियो बना लेती है उस क्रिएचर का। लड़की उस क्रिएचर का वीडियो अपने पति को दिखाती है।
उसका पति ये चीज़ देख के काफ़ी डर जाता है। क्रिएचर ने जो झोला रखा था उसमें उस आदमी का सर था जो उस लड़की के साथ ज़बरदस्ती करने का कोशिश किया था जंगल में, उनके घर में काम कर रहा था। इतने में अचानक से जो उनके घर में काम करने वाले बाकी लोग थे वह उसके घर पे आ जाते हैं कि उनका एक आदमी गायब हो गया है। जो लड़की होती है कपल दोस्तों, वह जल्दी से भाग जाती है जंगल के तरफ जहाँ पे वो अजीब से क्रिएचर रहते थे। जाने से पहले वह लड़की जो उनके घर में काम करने आया था, जो उसके साथ ज़बरदस्ती किया था जंगल में, उस आदमी का कटा हुआ सिर बाकी काम करने वाले आदमी को दे के चली जाती है। बाकी उसके घर का काम करने वाले आदमी वहाँ पे इस चीज़ को देख के दंग रह जाते हैं और वो बाकी सभी लोग उस लड़की के पति को वहाँ पे पकड़ लेते हैं। जो लड़की होती है वो दौड़ के जाती है उस क्रिएचर के पास जंगल में। वह लड़की वहाँ पे क्रिएचर से मदद मांगने के लिए गई थी, बदले में वो कुछ भी देने को तैयार थी। उस क्रिएचर के बीच और उस लड़की के बीच सौदा हो जाता है। सभी क्रिएचर यहाँ पे आ जाते हैं उस लड़की के पति को बचाने के लिए और जितने भी काम करने वाले लोग थे उस सभी को बारी बारी से वो क्रिएचर मार डालते हैं और उन सभी का डेड बॉडीज को लेके वो सारे क्रिएचर चले जाते हैं जंगल के तरफ। अब यहाँ पे कुछ दिन बाद वहाँ पे लड़की का बच्चा डिलीवर हो जाता है। यह जो कपल थे दोस्तों वह काफ़ी खुश होते हैं अपने बच्चे को देखकर। एक दिन अचानक से उनका जो बच्चा था वो गायब हो जाता है। वह जो लड़की थी कपल, उसको समझ आ जाता है कि उसके बच्चे को उस क्रिएचर ने ले गया है, क्योंकि वह लड़की अपने पति को बचाने के लिए वहाँ पे सौदा करके आई थी अपने बच्चे का, इसीलिए वह लड़की समझ जाती है क्रिएचर उसके बच्चे को लेके गया है। वह जो कपल लड़की थी वो जल्दी से जाती है उस जंगल की तरफ दौड़ते हुए। इस बार अपने बच्चे को बचाने के लिए वह जो लड़की गुफा देख के आई थी जंगल में, जो अंडरग्राउंड में था, इस बार वो लड़की हिम्मत करके उस गुफा के अंदर चली जाती है। वहाँ पे बहुत सारे क्रिएचर होते हैं और वहाँ पे एक अजीब सी लड़की बैठी हुई थी जो बहुत बूढ़ी हो चुकी थी। और जो बूढ़ी औरत थी दोस्तों वो सभी एलियन वाले क्रिएचर की बॉस थी, लेकिन यह काफ़ी ज़्यादा बूढ़ी और कमज़ोर हो चुकी थी। जो कपल लड़की थी वो अपने बच्चे को बचाने के लिए उस बूढ़ी क्रिएचर का आंख फोड़ डालती है। इस वजह से वो बूढ़ी बॉस जो थी वो मारी जाती है। अब जो जितने भी क्रिएचर थे वह सभी उस कपल का आदर करने लगते हैं, अपना सर झुकाने लगते हैं उसके सामने, क्योंकि वह अब उस कपल लड़की को ही अपना बॉस मान लिए थे। जो कपल लड़की होती है अपने बच्चे को वहाँ पे सही सलामत भेज देती है। जो उसका पति होता है वह उसके बच्चे को पाल रहा होता है। और यहाँ पे जो कपल लड़की थी वह अब रानी हो चुकी थी। सभी एलियंस अजीब से क्रिएचर का वह लड़की अब रानी हो चुकी थी। जितने भी क्रिएचर थे अपनी रानी को पाके काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुके थे। जो कपल होता है लड़का वो भी देख के काफ़ी खुश होता है। अब ये सभी लोग वहाँ पे साथ रहने लगते हैं। इसी तरह ये कहानी यहाँ पे ख़त्म होती है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की और वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।